गीता अ अठारह के श्लोक नंबर बासठ में भगवान स्वयं कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांति व शाश्वत स्थान अर्थात सतलोक को प्राप्त होगा। वो परमेश्वर कौन है, कहाँ है, कैसा है, जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के अमृत वचन।
वो कहते तो सचमुच बात है, मेरा यकीन नहीं हुआ जब ये भगवान नीचे गए हुए थे और अब मेरा विश्वास हो गया तो कबीर साहब ही परमात्मा है, परम पुरुष है। अब देखो 59 पृष्ठ पर, बौद्ध सागर में 59 पृष्ठ पे 58 पढ़ दिया हमने। कबीर पुरुष एक यहाँ छिपाए, और कबीर पुरुष तो एक ही है, वो वहां छिपाए हैं ये अपने आप को, और सतपुरुष जगदास कहाए। ओए होए, वो सतपुरुष ही जग में आके कबीर दास को हाय रहे। धर्मदास तो देख कितना स्पष्ट बता रहे। और धाये चरण गऊ अति सुखचाई, बात दौड़ कर चरणा पड़ गए परमात्मा जब दोबारा वापस देखे, हे प्रभु हम परिचय अब पाई, ये शोभा कस उहा छिपावा और कस नहीं जग में प्रगट दिखावा। ये क्या कहता है धर्मदास के हे भगवान आपकी यहाँ कितनी सुंदर शोभा, आपके शरीर का एक करोड़ एक करोड़ करोड़ सूर्य मिला दो करोड़ चंद्रमा, इतना सुंदर शरीर है, और वहां आपने यह क्यों छुपा रखी है? वहां इस, इस एज it is इस प्रकाश से मैं क्यों नहीं पहुंचे दाता गए वहां पर। तो जैसे ऋग्वेद मंडल नंबर 9 और सूक्त नंबर 86 के मंत्र 26 में कहा है कि वो परमात्मा अपने भक्तों के सब संकटों का मर्दन करता हुआ, अपने रूप को सरल करता हुआ, यानी हल्के तेज पुंज का बनाकर कबीर परमात्मा अच्छी आत्माओं को मिलता है आकर के अपने को उसको हल्के तेज पुंज का, जैसे किसी कमरे में 1000 वाट का ट्यूब हो, 500 की भी हो, जब जो सी जो सारी जगह दी तो जगमग हो गया। एक 0 वाट का बल्ब भी होता है, वो सारी ऑफ करके 0 का चसा दिया, कक्ष तो वही है, प्रकाश से कम होया है। तो ऐसे उस परमात्मा की लीला है मालिक की।
तो यहाँ क्या कहता है धर्मदास जी, कहते हैं कि यह शोभा कस वहां छिपावा, नीचे कैसे छुपा दिया आपने, और कस नहीं जग में प्रगट दिखावा, जग में क्यों नहीं दिखाई। तो परमात्मा क्या बताते हैं सतगुरु वचन, धर्मनी जो वही छवि जग जाऊं, इसी शोभा से जय मैं संसार में जाऊं, तो होए विकल निरंजन राऊ। ये काल का कलेजा फट जा तुम्हारे भगवान का, इस निरंजन का। हुए विकल यानी वो व्याकुल हो जा निरंजन। सब जीव तब मोहे लोलावे, अजर भो सब लोक ही आवे। ताते गुप्त राखो जग भाई, शब्द संदेशा जीवन समझाऊ। ताते गुप्त राखो जग भाऊ, और शब्द संदेश जीवन समझाऊ। और शब्द परख चिन्ह मोए कोई, जो शब्द नाम लेकर ये मेरे ज्ञान से मुझे परख लेगा, गह प्रतीत घर पहुंचे सोई। कह कबीर सुनो सुकृत हंसा, दर्श पुरुष मेटो चित्त संसा। अब तुम बेग चलो संसारा, और जीव ही चेतो कहो पुकारा। के ढिंडोरा पीट दे मेरे बारे में, मैं बताऊं तो किसी का जच्चा नहीं, और तू बताओगा तो सबका जच जाएगी, क्यों तू आंखों देख चुका है। और तू सबको बता दे अपने बहन भाइयों को कि ये भगवान है, वह अमरलोक है, सतलोक है, वह सब कुछ है। अब धर्मदास जी क्या कहते हैं, धर्मदास वचन है, हे साहेब अब वहां न जाई, ये सुख घर तज कहाँ जुराई। हे परमात्मा अब मैं वहां नहीं जाऊंगा, इस सुख ने छोड़कर मुझे कहाँ धकाओ हो मेरे मालिक, वहां मत भेजो। और वह, वही यम देश अपरबल काला, नहीं जानो धोमति होए बेहाला। अब परमात्मा कहते सतगुरु जी, धर्मदास धर्मदास तो चिंता नहीं, तुमरे संग हम सदा रहाई। और तुम देखो सतलोक प्रभाव, अनशन को अनशन कहो संदेश सुनाओ। अपने आत्मा असली और नकली नोट की पहचान कराने के लिए दास ये प्रयत्न कर रहा है, और कोई इस दास के प्रयत्न को आलोचना कहता है तो वो बालक जैसी बुद्धि का व्यक्ति होगा जिसने इस दास के इस प्रयत्न का ज्ञान नहीं। जैसे सरकार ने एक बार पाँच सौ पाँच सौ के नोट नकली पकड़े थे, हजार हजार के, और वो दोनों असली और नकलियों को दोनों को दिखा रही थी कि असली ये है, नकली ये ऐसे हैं, ये लक्षण है। तो क्या सरकार आलोचना कर रही थी? महापरोपकार किया, और वही दास काम कर रहा है इन नकलियों के नकली ज्ञान और परमात्मा का ओरिजिनल नोट, ओरिजिनल ज्ञान उन महापुरुषों ने देखा। भगवान दोनों को साक्षात रूबरू करके आपका विश्वास दृढ़ कर रहा हूं, नकली असली की पहचान करा रहा हूं, आपके जीवन की रक्षा कर रहा हूं।
अपने आत्मा देखो नकली। कबीर साहब कहते हैं, देखा देखी गुरु शिष्य बन गए, किया न तो विचारा, गुरु शिष्य दोनों के सिर पे काल ठोके पंजारा। साचा सतगुरु कोई न पूजे इन झूठों जगपति आसी, अंधे की बागई अंधे न मार्ग कौन बतासी। अब देखो एक पुस्तक है अमरलोक, इस मधु परमहंस जी की, और ये कहाँ से छपी है? अमरलोक सतगुरु मधु परमहंस जी, और ये वही दीपावली प्रिंटर्स, सोडल रोड, प्रीतनगर, जालंधर, प्रचार अधिकारी राम रतन जम्मू। ये सारा इनका सारा कुछ है। 2012 का ज्ञान है इनका। अब देखो इनको आपको दिखाता हूँ। ये 40 पृष्ठ पे इसके अमरलोक नामक पुस्तक के 40 पृष्ठ पे क्या लिखा है? कहे कबीर सुनो धर्मदासु, और सतलोक का कहूं प्रकाशु, वहां का ज्ञान बताऊं। है सतलोक ही अमर काया, एक रूप सभी निर्माया, सभी निर्माया। षोडश भानु हंस की कांति, अमर चीर पहरे बहुभांति। आह, शोभा पुरुष कही ना जाई, कोटिन रवि एक रोम लजाई। अमर लोक अमर है काया, अमर पुरुष वहां आप रहाया। अमर पुरुष का पावे भेदा, कह कबीर सो हंस अछेदा। सतलोक सत शब्द पसारा, सत नाम है हंस दारा। ये कहते हैं शोभा ये अमृत फल के भोजन कर ही बता, और युगन युगन के अक्षुधा हर ही, पीवत सुधा भरम मिट जाई, जन्म जन्म की तिरसा जाई। अनहित वचन बोले नहीं वाणी, प्रेम भाव अमृत रसरानी। यानी कोई वहां के भगत सभी प्यार से बोलते हैं, अनहित वचन नहीं बोलते वो। फिर कहते शोभा बहुत तहा मन भावा, भावन हंस कामनी रंग बढ़ावन। वह हंस काम, औरतें भी हैं हंस रूप में, यानी हंस माने भगत। जैसे हम आपको भगत बोल देते हैं तो कहते हैं वहां हंस जो है वो अच्छी आत्माओं को कहते हैं, जिन्होंने, जिनमें कोई विकार ना हो उसको हंस बोलते हैं। तो वहां स्त्री भी है और पुरुष भी है। ये खुद परमात्मा की वाणी लिख भी रहा है और समझ नहीं सका। इनके विषय में परमात्मा कबीर जी ने इन क्या बताया है? मोती मुक्ता दर्शत नहीं, ये जग है सब अंदरे, दिखत के तो नैन चश्मे इनका फेरा मोतिया बिंदरे। ये देखो शोभा बहुत जहां मन भावन, हंस कामनी रंग बढ़ावन, अमृत नाम हृदय में लावे, प्रेम भाव पुरुष ही मन भावे। यहाँ है कि है नी शब्द और शब्द से कहो, ज्ञानी सोई जो वह पद ले हो। ओए होए, देख इनकी अकल देख, यूं कहता वो नी शब्द है, वो कहा नहीं जाता, वो विधेय शब्द है, वो आदि नाम है, वो सार शब्द है, वो वाणी का विषय नहीं। और परमात्मा कहते हैं है तो नी शब्द। जैसे धर्मदास जी ने परमात्मा कबीर जी को देखा और धर्मदास जी को परमात्मा कबीर जी ने कहा कि भाई मेरा, मैं विधेय हूं। अब धर्मदास जी कहते हैं भगवान आपके दिख देही और तुम कहो विधेही, तो प्रभु यह मेरे मन में जची नहीं बात। तो परमात्मा ने कहा देख मेरा हाथ ला के, ये तेरे जैसे हडचाम की शरीर नहीं मेरा, मेरा शरीर है पर मेरा विधेय शरीर है। तो ऐसे ही जो परमात्मा ने उस आदि नाम को, सार शब्द को, सार नाम को विधेय कहा है, वो अलौकिक देही है। जैसे कबीर भगवान बोले मेरी अलौकिक देही है, देही तो है लेकिन वो, वो नी शब्द और विधेय शब्द इसलिए कहा कि वो एक अलौकिक शब्द है, वचन है, उसका भी जाप करना सार शब्द का। ये देखो इस यो आप लिख रहा कबीर साहब की वाणी अमरलोक नामक पुस्तक की चालीस पृष्ठ पे, ये साहिब बंदगी वाले की है यहाँ। ये कहते हैं परमात्मा की वाणी है कि है बुद्ध संत ज्ञानी जो होई, सतगुरु शब्द हृदय समाई। है नी शब्द और शब्द स्यों कहो, वो नी शब्द मन शब्द तो बोला है, शब्द तो बताया है। और ज्ञानी सोई जो ये पद ले, वो विद्वान है जो इस बात ने समझ जाएगा। धर्मदास में तो ही सुझावा और सार शब्द का भेद बतावा। सार शब्द का पावे भेदा, कह कबीर सो हंस छेदा। सार शब्द नी अक्षर आही, नी अक्षर का अर्थ यहाँ पर है विशेष नाम है वो। जैसे नी शब्द कहो, नी अक्षर कहो, और शब्द से कहो, बोल के सुनाया। और गह नाम ते संशय नाही, सार शब्द जो प्राणी पावे सतलोक में जाए समावे। एक तरफ तो ये कहते हैं मधु परमहंस जी कि जो ये कहता है ना कमाई करो, उसको ये कहता है वो तो चोर है भक्ति का। जो ये कहता है कोई कमाई करो, ये मधु परमहंस जी कहता है। परमात्मा क्या कहते हैं देखो, और ये खुद इस वाणी का अनुवाद भी किए हुए हैं चालीस पृष्ठ पे इसी अमरलोक के देखना। ये अमरलोक पुस्तक है इसकी, इस चालीस पृष्ठ पर हम नीचे आगे पढ़ते पढ़ते इसने अनुवाद किया है कि साहिब कह रहे हैं कि सतलोक में सबको, सबको अमर काया है, सब एक रूप है, वहां एक हंस का सोलह सूर्य का प्रकाश है, परम पुरुष की बड़ी शोभा है, करोड़ों सूर्य उनके एक रोम में लजा जाए ऐसा प्रकाश है। अमरलोक में सबकी अमर काया है क्योंकि वहां परम पुरुष स्वयं रहता है और उस अमर पुरुष का भेद को पा लेता है, वो हंस समान होकर निर्मल हो जाता है। सतलोक में पहुंचने के लिए जीव को सतनाम का ही सहारा है। अब देखो इसने ना तो सतनाम का पता, और उधर से कहता है कि जो ये कहता है कि कमाई कर ले, वो तो चोर है भक्ति का, साहिब का चोर है, अरे अकल, अकल के चोर। अब जो कोई ये कहे कि गुरु पार कर देगा, भक्तों ने भक्ति करने की जरूरत नहीं, तो महाचोर तो वो है भगवान का। जैसे कोई विद्यार्थी, विद्यार्थियों को टीचर कहता है कि तुमने पढ़ने की आवश्यकता नहीं, टीचर पास कर देगा, वो तो महादुष्ट इंसान है जो उनके जीवन को नाश करने वाला है। टीचर वो होता जो न्यू कह बेटा पढ़ो, शिक्षा ग्रहण करो, अध्ययन करो और फिर तुम पार करोगे, करे तगा टीचर है, फिर जो पास होंगे उन पार करेगा, पास करेगा तो कुछ जानते होंगे। अरे ये न्यू कह कोई जरूरत नहीं भक्ति करने की, मैं आप पार कर दूंगा। कि इसको पता लग गया चेले भाग जाएंगे तेरे, कख्त है नहीं इसके पास, तो न्यू कह दे लास्ट में मैं आप पार कर दूंगा, तो हम इसे ढीले डाले से हैं, गुरुजी पार कर देगा, फिर ठीक है, फिर अपने क्या जरूरत है भक्ति की, फिर क्यों आश्रम खोल रखे, कर, कर देगा पार, जाओ अपने घर में <laughs> हो गए पार, बना रखा मूर्ख। अब आगे तो दास आज सिद्ध करना चाहता है कि सतलोक में परमात्मा और हंस कैसे हैं। अब दिखाता हूं आपको एक सौ उनचास पृष्ठ पर, ये इसी की अमरलोक नामक पुस्तक के पृष्ठ नंबर एक सौ, ये एक सौ सैंतालीस से प्रारंभ है। सतलोक की अकय कहानी, या नीचे है दस मुकामी रेखता। ये कबीर साहब की वाणी है। कहते हैं चला चला जब लोक को शोक सब त्यागिया, हंस को रूप सतगुरु बनाइया। अब धर्मदास जी कहते हैं जब मैं सतलोक को गया परमात्मा के साथ, उन्होंने सतगुरु ने मेरा हंस यानी सुंदर रूप बना दिया, बहुत सुंदर रूप, वहां के वहीं जैसा जैसे सोलह सूर्य की शरीर होता है। यहाँ एक सौ उनचास पृष्ठ पर वो दस मुकामी रेखते पढ़ते हुए आ रहे हम नीचे आगे। यहाँ पर क्या बताते हैं, पहुंचा काया आनंद सौफंद सब छोड़िया, तहां चढ़ हंस गो दे तरेरा। काया आनंद काय है यो काय आनंद का फंद छोड़िया, पहुंचे जहां सतलोक मेरा। हंसनी हंस सब गाय बजाए के, साज के कलश मोहे लेण आए। ओए होए, हंसनी यानी स्त्री रूप में और हंस पुरुष रूप में। हंसनी हंस सब गा बजाए के, साज के कलश मोहे लेने आए। जुगन जुगन के बिछड़े मिले, तो आई के तुम आई के और प्रेम कर अंग सो अंग लाए, सारा न सीने से लगाया मुझे वहां पर। पुरुष ने दर्श जब दीना हंस को, तपन बहु जन्म की तब नसाए। 150 पृष्ठ पर उसी के अमरलोक के साहिब बंदगी वाले की है। पलट के रूप जब एक सौ की निया, मन हूं तब भानु सोडस उगाए। पूप के दीप पयूष भोजन करे, शब्द देह तब हंस पाए, शब्द देह तब हंस पाए। पुरुष पुष्प के सेहरा हंस और हंसनी, सचिदानंद सिर छतर छाई। स्त्री और पुरुष, पुरुष परमात्मा के सिर पर, सचिदानंद परमात्मा के सिर पर छतर पकड़ रखा था उन्होंने। अब ये कहता है ना, देख इसकी सारी पोल खुल जाएगी सहज सहज। अब ये क्या कहता है कि वो शब्द जो है नी अक्षर है, नी शब्द है, वो वाणी से बाहर की बातें हैं। अब परमात्मा की वाणी लिख रहा है, अनुवाद गलत कर रहा है मूर्ख बनाने के लिए। ये देखो, ये प्रश्न नंबर 152 पर उसी अमरलोक पुस्तक के ये क्या कहते हैं, सत सतगुरु कहत पुकार के हृदय करो विचार, ये सारी वाणी है। नी अक्षर चीना नहीं बिन सतगुरु उपदेश, आदि गुरु का ज्ञान लेकिन पुकार कबीर, नाम कहे सो भूल है ज्ञान लखे सो थीर। नी अक्षर जब पावे जब गुरु होए दयाल। यहाँ देखो, नी अक्षर शब्द है और सुरत नृत्य से जाप, उसका जाप करना है वो शब्द है। अब कबीर साहब कहते हैं सार सब आदि नाम हमने भाग सुनाया और ये मूर्ख जीव मरब नहीं पाया। कबीर साहब कहते हैं सार शब्द को, आदि नाम को, नी शब्द को, नी अक्षर को मैंने बोल कर सुना रखा, उसका सुरत नृत्य का जाप है, जीव से जाप नहीं करना। वो वाणी का विषय इसलिए नहीं है कि बोल कर जाप नहीं करना। इस मधु परमहंस की पुस्तक वही अमरलोक के पृष्ठ बयालीस पर और क्लियर कर रखा, देखना। ये वो अमरलोक है, वही पुस्तक है इसकी। यहाँ देखिएगा इकतालीस पृष्ठ पे दिखाते हैं पहले आपको, लेकिन ये समझ नहीं सका परमात्मा को कैसे समझे ये बता। यहाँ देखेंगे, ये कहते हैं कि सूक्ष्म देह में ओहम सोहम, इनका ख्याल अपारा हो। अब स्पष्ट कर दिया कि ये तो अलग हैं, इनका इनकी महिमा न्यारी है। जो ये सतनाम है ये दो अक्षर का, ये सूक्ष्म देह में काम करे है। अब इकतालीस पे बयालीस पर देखो, इसमें क्या बताया है कि अमर लोक में पुरुष विदेही निगम न पावे पारा हो, और उनकी उपमा कहाँ लग वर्णो मुख से होए न वारा हो। कोटन सूर चंद्र तारागण एक रोम पर वारा हो, सेत सिंहासन और श्वेत छतर सिर सेत ही हंस प्यारा हो। उस परमात्मा के सिर पर श्वेत छतर है और सिंहासन पर विराजमान है उनका, और वहां के हंस यानी जितने भगत हैं वो मनुष्य सदस्य हैं, वो भी श्वेत ही हैं, सफेद। और सेत भूमि ता सेत वृक्ष है, वाह रे मधु परमहंस, वो बिंदु कित गए तेरे भी है। कहते वहां श्वेत भूमि है सतलोक की, और वहां सफेद वृक्ष भी हैं। और सेत ही कला सुहेला हो, और पारस पान लहो लेहु तुम सुकृत, तब देखो दरबारा हो। ओह। कह कबीर सुनो धर्मदासा, तुमको तुमसे हुई निर्धारा हो। अब इसमें स्पष्ट हो गया कि वहां सफेद भूमि है, सतलोक न्यारा है, परमात्मा सिंहासन पर विराजमान। यह परमात्मा की वाणी है, लेकिन ये वाणी, ये परमात्मा का चोर ये समझ नहीं पाए अपने आत्माओं। अब देखिएगा जो ये भक्ति का चोर नामक एक पुस्तक है इस मधु परमहंस जी की, और उनते चोर बतावे है। अरे आप देखिए क्या ये कहाँ से छपी है, ये वही है इनका सारा सांग है। अब जैसे विधेय और ये देखिएगा, ये प्रश्न नंबर सत्रह पे है। ये जो विधेय शब्द को यहाँ भी परमात्मा ने स्पष्ट कर दिया है भक्ति के चोर के उसमें। ये कह, ये परमात्मा की वाणी है। धर्मनी मोहे न व्यापे माया कहन सुनन की है ये काया, ये शरीर है मेरा, और दे नहीं और दरसे दे ही, रहो सदा जहां पुरुष विदेही। अब है ना, दे नहीं और दरसे देही, यानी यह देही तुम्हारे जैसी नहीं है, मैं साकार हूं, और रहूं सदा जहां पुरुष विदेही। तो इसी प्रकार जो विधेय शब्द के बारे में परमात्मा ने कहा है वो शब्द अलौकिक है। मेरी देही अलौकिक, भी सामने दिखा आदमी तो देही क्यों नहीं उसकी, और वहां जाकर देखा सारा कुछ। अब परमात्मा की वो वाणी से तो अब ये बताता है आठ कमल, श्री मधु परमहंस जी आठवां कमल अंतिम बतावा है। सात तो शरीर में और आठवां सर तो सवा हाथ ऊपर <laughs> बता है कि तो दिखे चौड़े में झूठ बोले। और कबीर साहब क्या बताते हैं, पुणात्माओं, ये थोड़ा कोई समय है आप पर मेहर दाता की, ऐसा बढ़िया मौसम, ना गर्मी ना सर्दी, और ऊपर तो ये अमृत वर्षा के सुनने ना मिला था परमात्मा का नाम तो हमने, हैं, सतलोक सतपुरुष के देखा न सुना, ये झूठे कपटी मूर्ख बना रहे थे अपने को। अब ये आठ कमल अंतिम बताता है कबीर साहब, नौ नौवें कलम कमल में पूर्ण परमात्मा बताते हैं। देखिएगा ये वही कबीर सागर, अब कबीर सागर पढ़ रहे हैं हम। अब इसके हम कबीर बाणी नामक एक चैप्टर है, कबीर बाणी, बौद्ध सागर इसका खंड है। इसमें एक, एक सौ ग्यारह पृष्ठ पर आपको दिखाते हैं। अब क्या बताते हैं, कह कबीर योग विधि बानी, जाते पुरुष सो होए पहचानी। प्रथम मूल कमल, कमल कहूँ रे भाई, चार पंखड़ी ते ही बनाई। ये मूल कमल, द्वितीय कमल, ये चार पंखड़ी, फिर छठ पंखड़ी दूसरा कमल, ये पहले कमल की चार पंखड़ी, दूसरा कमल ना भीतर है, और फिर तीसरे कमल की आठ पंखड़ी लक्ष्मी नारायण मूर्ति ता धर ही, और चौथा कमल ये पांच में सारा आकर के यहां आ गया। आठवां कमल दस पंखड़ी कहिए, ये आठवां कमल यहां समाप्त हो गया। अब यहां करा है नौवें कमल की अवगत वाणी, अनंत पंखुड़ी ताकर पानी प्राणी, तामय पूर्ण ब्रह्म अखंडा, निस्वासर धरणी नहीं चंदा, एक नाम सत्य है वाणी, ताही नाम सृष्टि उत्पानी। अब नौवें कमल में पूर्ण परमात्मा है, पूर्ण ब्रह्म, वो परम पुरुष, कंप्लीट गॉड, वो उस नौवें कमल में है, नौवें कमल। उनकी छाया कहो रे भाई तोन छाई घट सब माई, सब समाई, दो स्वरूप आदि सैदानी, दो स्वरूप काया बंदानी, तीसरा रूप रहित है आप है, भेद लखो सतगुरु प्रताप है, ते गुरु प्रताप है। ते प्रतिमा दो है भाई, एक नारी एक पुरुष कहाई, जिसका भेद कहो समझाई, एक नाद एक बिंद कहाई। अब ये बहुत लंबी कहानी है, फिर बताएंगे। इसका अर्थ ये है, इसका भावार्थ ये है कि वहां परमात्मा ने, वहां पर जो परमात्मा सतलोक के तीन डिवीजन है, बाहर के स्थान, बाहर के बाह्य क्षेत्र में तो जैसे दिल्ली अपना एक भारत की राजधानी है, तो बाहरी क्षेत्र तो ग्रामीण क्षेत्र है, बाहरी दिल्ली कहलाते हैं। फिर वो बाजार बजूर आगे बीच में दूसरे नंबर, और तीसरे पर जहां अपना प्रधानमंत्री राष्ट्रपति भवन है वो मेन दिल्ली है। ऐसे तीन स्थान हैं। तो वहां पर जो बाहरी क्षेत्र है उसमें तो पहाड़, हीरे पन्नाओं के पहाड़, वृक्ष, फलदार वृक्ष, बाग बगीचे, बहुत लंबे विस्तार है। उसके बाद फिर स्त्री पुरुष रूप में सभी हंस रहते हैं नेक्स्ट पोर्शन में, वो न, वो बिंद के हैं, बिंद से। और उससे नेक्स्ट जो स्थान है वो केवल नाद से यानी वचन से बनते हैं वहां उनकी उत्पत्ति, और वहां फिर सतपुरुष परमात्मा का स्थान है। इसका अर्थ ये है। और you know के वहां अब फेल हो गया यू कि आठवां कमल, आठवां कमल, अरे परमात्मा की वाणी में लिखा हो तो नौवें कमल में पूर्ण ब्रह्म भाई। तो परमात्मा क्या कहते हैं कबीर साहब, जग सारा रोग रे जिन सतगुरु वैद न जाण्या, जग सारा रोग रे। भाई सच्चा सतगुरु कोई है न पूजे, इन झूठों जगपति आसी। इन झूठा पर सब आश्रित होए बैठे हैं। अंध की बागही अंधे ने, अब भगत तो अंधे हैं बेचारे, ज्ञान नहीं इनको, ये इसीलिए तो उंगली पकड़ते हैं संत की, कहिए हमें उंगली पकड़ा कर और पार कर दे, सज्ञान दे रहे थे। और वो भी अंधा चतुर, उसने भी कति कुछ नहीं दिखता, जब प्रत्यक्ष वाणी लिख रहा है ये मधु परमहंस जी, और उसका उल्टा अर्थ करके और पेश कर रहा है। इन्हें बैठा बैठा दिया, कितने कबीर पंथी बना, पंथियों का भोली आत्माओं का जीवन नाश कर दिया। तो ये हैं वो काल के पक्के दूत, इनसे बचो और सतलोक चलना है तो बरवाल आश्रम आ जाओ और प्राप्त करो पूरा मंत्र और पार हो जाओ। बोलो सतगुरुदेव। परम पिता परमात्मा पूर्ण ब्रह्म सर्व सृष्टि रचनहार कबीर परमेश्वर जी, ये हमारे सभी के जनक हैं। ये वो परमात्मा हैं जो इस जीव के त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या च द्रविण त्वमेव, त्वमेव सर्व मम देव देव। वास्तव में ये हमारे माता व पिता के गुण रखते हैं, हमारे माता व पिता हैं, यही हमारे वास्तव में बंधु हैं, सखा हैं, भाई हैं, रिलेटिव हैं।
अध्यात्म ज्ञान के अभाव से हम अपने उस सर्वगुण संपन्न परम साथी को, परम पिता को, परम मित्र को भूलकर हम उन नासवान प्राणियों को अपना संरक्षक, साथी, मित्र आदि मानकर उन्हीं के इर्द गिर्द हम घूमते रहते हैं, जिस कारण से हम परमात्मा से मिलने वाले सुख को, परमात्मा से मिलने वाले सहयोग को नहीं प्राप्त कर सकते, नहीं प्राप्त कर पाते। सत्संग के माध्यम से ये ज्ञान दिया जाता है। समरथ का शरणा गहो रंग होरी हो, कबू न हो ए काज राम रंग होरी हो। समर्थ का शरणा गहो, उस समर्थ की शरण प्राप्त करो, उसका आश्रय लो, जिस कारण से आपका कभी भी कोई बुरा नहीं होगा। वो समर्थ कौन है, उसकी शरण कैसे प्राप्त होती है, ये जानकारी सत्संग से हमें मिलती है। इस संसार में यदि कोई दुर्लभ वस्तु है तो सत्संग है। विष्णु पुराण के अंदर लिखा है, देवी पुराण के अंदर भी प्रमाण है कि सबसे उत्तम जो तीर्थ है वो सत्संग है, और इस सत्संग का मिलना अति दुर्लभ है। तो पुण्यात्माएं ये समझेंगे कि सत्संग तो बहुत प्राप्त हैं, जहाँ देखे वहीं संत सत्संग कर रहे हैं। आजकल इस टीवी चैनलों के माध्यम से भी बहुत से संत जन अपने विचार व्यक्त करते हुए आपको नजर आते हैं, परंतु वे सत्संग नहीं कर रहे, वो तो कोरी झूठ बोल रहे हैं, बकवाद कर रहे हैं।
अपने आत्माओं जो व्यक्ति प्रथम बारी दास के इन सत्य वचनों को सुनता है, ऐसे लगते हैं जैसे कुनीन खाली हो। कुनीन जैसा टेस्ट होता है। और जब इस ज्ञान से आप परिचित हो गए यथार्थता से कि जो दास बोल रहा है ये सारी सत्य है, तो उस समय आपको ये मनुखा दाख की तरह लगेंगे ये वचन दास के। सत्संग के बिना प्राणी कितनी गिरावट में आ चुका है आज आप देख रहे हो। और आज से पचास वर्ष पहले का माहौल भी हमने देखा है, जब हम कुछ थोड़े बहुत जानने योग्य हुए होंगे, दस ग्यारह वर्ष के थे। उस समय बाजार में जाते थे, नब्बे प्रतिशत दुकानदार भगवान से डरने वाले होते थे। आज उसके विपरीत हो चुका है। इस दास ने सन उन्नीस सौ सतहत्तर में सर्विस ज्वाइन की थी as a junior engineer civil irrigation department Haryana में। उस समय पूरे विभाग के अंदर एक आध ऑफिसर ऐसा सुनने को मिलता था कि वो रिश्वत लेता है। और सन उन्नीस सौ पचानवे में दास ने जब ये सर्विस त्याग दी इस परमात्मा प्राप्ति के लिए, उस समय तक ये कहने को ही मिलता था कि शायद वो व्यक्ति, वो ऑफिसर रिश्वत नहीं लेता। इसका कारण क्या है कि आज से लगभग छह सौ वर्ष पहले परमात्मा आए थे, परमेश्वर कबीर देव जी, कबीर साहिब जी, भारतवर्ष की पावन पृथ्वी पर सन तेरह सौ अठानवे में ज्येष्ठ सुदी पूर्णमासी संवत चौदह सौ पचपन में कमल के फूल के ऊपर एक लहर तारा नामक तालाब में परमात्मा एक शिशु रूप धारण करके प्रकट हुए थे। वहां से उनको नीरू नीमा नाम के जुलाहा दंपति उठा ले गए थे। वो किस उद्देश्य से आए थे कि उस समय हाहाकार मची हुई थी पूरे क्षेत्र में, भारतवर्ष में, भक्ति के स्थान पर बकवाद शुरू कर रखी थी। ऊत भूत की पूजाएं, झाड़े झपटे, ये इस प्रकार की चीजों पर, वस्तुओं पर भोली आत्माओं को उलझा रखा था, जिनसे कोई लाभ नहीं हो रहा था। हाहाकार मची थी। तब परमात्मा जो हमारे पिता हैं, हमारे साथी हैं, हमारे मित्र हैं, मित्र वही होता है जो मित्र के साथी के दुख में दुखी हो। तो यही हमारा सच्चा मित्र है, यही हमारे पिता हैं, यही हमारी माता है, जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है। तो उस समय इस परमात्मा ने उन दुखी प्राणियों को जो सब जगह धक्के खा चुके थे, झाड़े झपटे भी करा चुके थे, सब पूजाएं करके थक चुके थे, अंतिम श्वास गिने थे, कोई किसी कारण से परेशान था, कोई निर्धनता के कारण दुखी था, कोई शरीर से दुखी था, कोई तीन ताप से कष्ट के कष्ट को भोग रहा था। उस समय परमात्मा ने ये यथार्थ ज्ञान और यथार्थ भक्ति मंत्र जिनसे हमें लाभ मिलना था परमात्मा की तरफ से, वो दिया था। उस ज्ञान से इतना प्रभाव पड़ा था, चौसठ लाख शिष्य हुए थे उस कबीर परमात्मा के, जो एक धानक के घर परवरिश की लीला करके बड़े हुए थे। सन तेरह सौ अठानवे में छुआछात चरम सीमा पर थी, और फिर उस जुलाहे यानी धानक से ब्राह्मणों तक ने भी दीक्षा ली, क्योंकि वो दुखी गणे हो रहे थे, उनकी दुर्गति हुई पड़ी थी, कहीं से कोई सहारा नहीं मिल रहा था। चौसठ लाख शिष्य आज से छह सौ वर्ष पहले होना कोई बालकों का खेल नहीं है। जनसाधारण नहीं कर सकता इस काम को, लेकिन हम भगवान की महिमा से अपरिचित होने के कारण परमात्मा को पहचान नहीं सके। उस समय भारतवर्ष की कुल आबादी मुश्किल से चार करोड़ होगी। कौन से भारत की? अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान, इराक, ईरान, गजनियों तक ये भारतवर्ष ही था। उस समय चार करोड़ आबादी मुश्किल से होगी, और उस चार करोड़ आबादी में से परमात्मा के चौसठ लाख शिष्य थे।
ना कोई मीडिया था। आज तो कोई भी व्यक्ति एक स्थान पर बैठ के और थोड़ी सी अटपट करके लाखों जीवों को भ्रमित कर सकता है, प्रभावित कर सकता है। उस समय चौसठ लाख से सोना एक बहुत बड़े आश्चर्य की बात है, भगवान बिना नहीं हो सकता। और फिर कोई विशेष आडंबर नहीं, शरीर के ऊपर बाह्य आडंबर नहीं, सिंपल मैन, एक धानक जुलाहा कपड़ा बुने, क्योंकि वो समर्थ थे, उनके वचन में शक्ति थी और जो मंत्र जाप करने को वो देते थे उससे बहुत लाभ होता था। और जो गलती करते थे उनको हानि भी पैरेलल हो जाती थी, तो वो डरते थे। फिर वो परमात्मा पूछते थे कि तुमने कोई गलती की होगी इसलिए तुम्हें ये हानि हुई है, तो बता देते थे कहाँ जी हमसे ये गलती होगी, हमने ऐसी पूजा कर ली दोबारा। तो परमात्मा ने कहा नहीं, ये कबीर साहब ने बताया है कि सौ वर्ष तो सतगुरु पूजा एक दिन आन उपासी, वो अपराधी आत्मा भाई पड़े काल की फांसी। सौ वर्ष तक गुरुदेव के द्वारा बताए गए सत साधना में करते कर रहे हो और एक दिन भी आन उपासना कर ली, अन्य पूजाएं जो तुम पहले डले डोया करते, कहते हैं सो अपरा वो अपराधी आत्मा फिर पड़े काल की फांसी। तो पुण्यात्मा इस परमात्मा के घर में, इस परमात्मा के शब्दकोश में असंभव शब्द नहीं है। ये वो कबीर भगवान है, वो पूर्ण ब्रह्म है, परम अक्षर ब्रह्म है, सर्वशक्तिमान है। इसकी डिक्शनरी में इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल वर्ड नहीं है, लेकिन हम इससे लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। इसका मुख्य कारण ये है कि हम इस पर विश्वास नहीं कर पा रहे, और फिर विश्वास ना होने से हम मर्यादा ठीक नहीं रखते। यहाँ से दीक्षा दी जाती है जब सैकड़ों बार समझाया जाता है, पुस्तक भी पहले बना कर दे रखी है कि नियमों को पालन करो तो दीक्षा ले लेना, अन्यथा हमने यहाँ कोई भीड़ इकट्ठी करने का शौक नहीं है। लेकिन सभी मर्यादाओं का पालन करते हुए इस मंत्र का जाप करो, चाहे विश्व आ जाओ पूरा, कोई दिक्कत नहीं। तो जब तक हम मर्यादा नहीं निभाएंगे तो परमात्मा साथ नहीं देगा आपकी। सौ वर्ष सतगुरु की पूजा, सतगुरु पूजा यानी गुरुदेव के सतगुरु के अनुसार बताई गई भक्ति मार्ग को कर रहे, करते रहो। और एक दिन आन उपासी, एक दिन भी आन उपासना कर ली, वो अपराधी आत्मा फिर पड़े काल की फांसी। कुछ एक ऐसे उदाहरण, वैसे तो बहुत सारे उदाहरण हैं।
लेकिन एक आधा उदाहरण हमें याद है, बाकी तो लाखों की संख्या में ऐसे प्रमाण हैं जिनको परमात्मा ने सहारा दिया, नाम लिया, सुख हो गया। कुछ दिनों के बाद फिर लोक लाज माँ के आन उपासना कर दी तो फिर दुख शुरू हो गया। उसका समाधान क्या है कि पुनरुपदेश ले, अपना नाम सुचारू करावे। कनेक्शन कटने के बाद पावर काम नहीं करती तो परमात्मा का नाम खंडित हो जाता है, आपका कनेक्शन कट जाता है किसी गलती से, नाम खंडित हो जाता है आपका। नाम खंडित होने के बाद फिर वो परमात्मा की पावर तो आप में रही नहीं, वो काम करेगी नहीं, तो आपका जो पावर से होने वाला, शक्ति से होने वाला कार्य नहीं हो पाएगा। और आपके अपने सतर का काम आप पहले करते करते थक चुके ही थे, तभी तो पावर की आवश्यकता पड़ी आपको। एक जींद के अंदर रमेश नाम का एक लाला जी है, अब भी है वो हमारा सेवक, अब भी आते हैं बच्चे। और उसकी पत्नी का नाम कमलेश। उनके एक लड़की, दो जुड़िया जुड़वा लड़के, लड़की बड़ी थी, लड़के छोटे थे, उस समय वो सात आठ वर्ष के हों थे। अब उसके घर में के कहर टूट रहा, उसकी पत्नी को श्वास का रोग, लड़की को दौरे पड़े और दोनों लड़के वो अस्वस्थ रहे। ऐसी स्थिति थी, एक घर पे तो एक हॉस्पिटल में रहता था और वो जैसे भी अपनी परंपरागत साधनाएं आप करते हैं वो भी किया करते थे और सब साधनाएं करके थक चुके थे। एक हमारा सेवक था, उसने उससे उसका कोई संपर्क हुआ, कोई दुकान पर सामान लेने के लिए गया, बात चली तो उसने बताया कि हमारे घर पे बहुत कष्ट है। हमारे सेवक ने बताया कि आप हमारे गुरुदेव से उपदेश ले लो, आपको राहत मिलेगी, ठीक करवाई। तो उस रमेश लाला जी सेठ ने कहा कि भाई मैं तो थक चुका हूँ, मुझे तो आशा रही नहीं। तो भगत ने उसको बहुत से प्रमाण बताए कि उसको ऐसे लाभ हुआ, उसको ऐसे लाभ हुआ, ऐसा ठीक हुए। उसका दिल सा डटिया, उन्होंने दीक्षा ले ली।
दीक्षा ले ली पूरे परिवार ने, बच्चा ने भी ले ली, उसकी पत्नी ने भी, उसने भी। ठीक हो गया, मालिक की दया होगी। तीन महीने तक उनको कोई किसी प्रकार का कोई संकट नहीं रहा। तीन महीने के बाद फिर ये गुग्गा की पूजा का दिन आ गया। नाम लेने से पहले सब मर्यादाएं बता दी जाती हैं कि ऐसे ऐसे मत करना। एक उसकी कोई सहेली थी, वो उसके घर पे आ गई उस दिन, और वो किसी दूसरे पंथ से दीक्षित थी, इन राधा स्वामी पंथ से। उसने आके कहा कि कमलेश, आज तो यह नौमी है गुग्गा वाली, तने गुग्गा जी की पूजा नहीं करी आज। पहले वो सामूहिक करा करते थे। वो कहने लगी ना, हम ही पूजा नहीं कर सकते क्योंकि हमने गुरु बना लिया। तो उसकी सहेली कहने लगी कि हमने भी बना रखा गुरु तय, पर ये पूजा नहीं छोड़नी चाहिए, इससे हानि बहुत हो जाती है। उसने दो तीन उदाहरण दे दिए। उस हमारे एक रिश्तेदार ने ये पूजा छोड़ दी थी, उसकी भैंस मर गई, उसने ऐसे कर दिया था, उसको ये नुकसान हो गया है, वह ऐसी डरा दी। अब उस कमलेश ने वो गुग्गा फिर पूज दी। अब उसने सोचा कि सचमुच गलती गड़बड़ हो जा, उसने गुग्गा की पूजा कर दी। गुग्गा की पूजा कर दी तो अगले दिन लड़की को दौरे शुरू हो गए। उस, उसके दमा वाली शिकायत थी वजह की, तो लड़के दोनों हॉस्पिटल में। अब वो लाला जी को पता चला, वो आ-, वो समस्या फिर ज्यों की तो हुई, तो उसने उस अपने, जिसने नाम दिलवाया था उससे कहा कि भाई ऐसे ऐसे हमारे तो फिर वही बात होगी। उस भक्त ने फिर हमसे संपर्क किया इस दास से। मैंने कहा भाई उन्हें कोई नाम खंड किया होगा। उस भक्त ने उस लाला जी से कहा, दुकान पर संपर्क किया कि भाई तुमने कोई नियम खंड किया है। वो कहने लगा ना ऐसा हमने तो कुछ कराया नहीं, ना हम कोई पूजा करते ना कुछ और करते, सब त्याग दिया। अब उसको पता नहीं बेचारे को। वो भक्त कहने लगा नहीं, जो गुरुजी ने कहा वो सच्ची पावेगी, वैसे हो ही नहीं सकती ऐसी। अब पहले तीन महीने पहले भी तो भगवान वो ही था, तब कहाँ गई थी सारी बीमारी तुम्हारी ठीक हो गई थी।
वो दोनों जने घर पर आ गए दिन में। अगले ही दिन, पहले दिन गुग्गा पूज रखी थी। उसने उनसे पूछा, बहन कमलेश तै कि सच्ची बता तू, तूने कोई गलती तो नहीं कर दी, कोई ऐसी पूजा पाठ तो नहीं कर दिया, या कोई और नियम भंग करया हो जो बता रखा था। मैं बोली ना भाई मैंने कुछ ना करया ना, न्यू क्यों कर करा थे हम तो, हम सारे नियम जान रहे हैं, हमारा तो बहुत सुख हो गया था। वो बोला ना मेरा तो ना जचे बात। वो कह रहा था मैं घूमता घूमता उनके पिछली साइड में चला गया, उन्हीं के आंगन में पीछे एक बरंडा था, आगे भी बरंडा था। पिछली साइड में बरंडे के मैं एक प्लेट सी रखी एक स्टूल पे, और उसमें जंतर मंत्र से करे हुए धूप धाप सी रखी। वो कह रहा था कि मैंने उनसे पूछा ये क्या कर रखा है। वह बोली भाई या तो उसने कहा तने ये गुग्गा पूजी होगी कल तो थी वह आठ में। तो वह समझ वह घबरा सी गई, बोला साची बता दे, झूठ बोलने बात नहीं बना ना तो ये फिर हो गया दुख तुम्हारे से, सारे परिवार में क्या हाल कर लिया तुमने। तो वो कहने लगी भाई मैंने गुग्गा की पूजा कर दी काले, और ऐसे ऐसे एक मेरी सहेली पुरानी थी उसने आके बताया कि हम भी तो करे हैं और पूजा नहीं छोड़ा करते। तो भगत कहने लगा ये मुश्किल ते गुग्गा काटी थी गुरुजी ने, यह तने गुग्गा फिर बुला ली, अब पूज ले इस गुग्गा ने तू मरे बाढ़ में जा। फिर रमेश भगत कहने लगा अब क्या होगा। फिर मैंने उनसे कहा था कोई नियम खंड कर रखा है और उपदेश दोबारा ले। दोबारा उपदेश लिया उन्होंने। आज उन बातों ने पंद्रह साल हो गए, उनका कांटा भी नहीं लग गया। पुण्यात्माओं विश्वास करो इस परमपिता के ऊपर। अब भी आते हैं वो, आज आए भी हुए होंगे आज। तो कहने का भाव ये है कि कबीर परमात्मा कहते हैं जब लग हंसा हमरी आना और काल लगे नहीं तेरा बाणा। जब तक ये पुण्यात्मा मेरी मर्यादा में रहेगा काल तेरा अटैक नहीं हो सकता उस घर पे। हम जानबूझ के लोक लाज में आके या अपनी अज्ञानता से घबरा के भगवान से दूर हो जाते हैं, फिर तो काल तैयार बैठा है। ये, ये तो कष्ट ही दे सकता, सुख तो दे ही नहीं सकता।
अब किक्कर के पेड़ पर, बबूल के पेड़ पर कोई आम खोजन लगे तो कितना मूर्ख होगा वो। आम तो आम पर ही मिलेंगे, आम के पेड़ पर ही मिलेगा आम का फल। तो कबीर परमात्मा आम का पेड़ है, ये काल भगवान बबूल का पेड़ है, इसमें कांटों के अतिरिक्त कुछ नहीं मिला। तो कहने का भाव ये पुण्यात्माओं, सौ वर्ष सतगुरु की पूजा, एक दिन आन उपासी, और वो अपराधी आत्मा फिर पड़े काल की फांसी। तो ये दृढ़ता के साथ इस नियमों का पालन करते हुए इस परमात्मा की शरण में रहो। समर्थ का शरणा गहो रंग होरी हो, कदे न हो ए काज राम रंग होरी हो। एक किसान भगत था, वो बता रहा था जी एक दिन मैं अपनी बहन के चला गया, उसके जमीन अधिक थी, वर्षा होगी, हमारे यहाँ वर्षा हुई नहीं, तो उसका संदेशा आ गया कि भाई जमीन जो है काफी अब वर्षा के कारण सारी ही जमीन को की गुड़ाई करनी पड़ेगी हल से। मैं दोनों बैल अपने लेकर, हल लेकर के वहां बहन के वहां चला गया। मेरा बहनोई था, वो दूसरे खेत में काम कर रहा था, उसके अपने बैलों से मैं, मेरे को दूसरे खेत में जाना था, मैं वहां चला गया। वहां दोपहर के समय एक छोटा सा तालाब होता, जोड़ी बोलना खेतों में होती है, छोटा सा तालाब, उसके आसपास झाड़ झंखाड़ से होते हैं, वृक्ष होते हैं। वहां बैल बांध के विश्राम कर रहा था दोपहर में। तो मैं थोड़ा सा देखा, अंदर ने एक मंडी सी बनी हुई थी, ऐसे छोटी सी मंडी, किसी पीर की थी वह, को बन गया होगा, मर गया होगा कोई। ये क्या होता है, ये भक्त जो होते हैं, गुरु होते हैं, ये पिछले पुण्यकर्मी प्राणी होते हैं। पिछली बैटरी चार्ज होती है इनकी, और आगे सतभक्ति ना मिलने से आगे चार्जर होता नहीं, तो ये मर जाते। मृत्यु के बाद भी इनमें कुछ भक्ति की शक्ति शेष रह जाती है और वो प्रेत बनकर भटकते रहते हैं। फिर वो मंडी बनवाते हैं, उसमें विश्राम करते हैं <laughs> इतने को चार ईंटों के अंदर। तो उसकी, उस पीर की कोई किसी ने बोल, जैसे बोल देते हैं, एक गुड़ पांच किलो गुड़ चढ़ा रखा था, जिसने बेली कहते हैं यहाँ पर बेली, वो पांच सेर गुड़ का वो दान करते हैं। तो मैंने देखा गुड़ बड़ा सुंदर बढ़िया, मैंने वो ठा के कुछ तो आप खाया और कुछ बैलों को खिला दिया, खेतों में चारा चराते इसमें फोड़ फोड़ के उनका गिर दिया।
तो शाम ना मैं घर आ गया। रात को मैं सोया तो मुझे एक पाँच एक फुट का, चार साढ़े चार फुट का व्यक्ति दिखा, दाढ़ी सी बड़ी हुई, साधु संत जैसा, और लाल आंख कर रखी उसने, भयंकर सा चेहरा बना रहा। और न्यू बोला, मेरा गुड़ तूने खा उठा लिया। तो सपना तो सपना ही होता है। मैं कहने लगा बाबा जी तेरा गुड़ ना था, मैं तो मंडी पर ले आया था ठा के। बोला वो मंडी मेरी ही है, मैं पीर हूँ, फलाना हूँ। और न्यू बोला तू तगड़े की शरण में है ना, तन्ना मारूं और तेरे बैलान मारता। वो बोला भाई सपना टूट गया, डर सा तो गया। बोला कि मैं एक बार अगियो के बोला आ गई भाई, एक दिमाग खुली तो कुछ भी को ना। तो सुबह मैंने अपनी बहन और बहनोई से बताया, तो वो दोनों शक पके ही रह गए कि तू जीवे कैसे है, वहां तो एक इतनी जबरदस्त बला रहती है, उसका किसी ने भी कोई वस्तु ऐसे कर दी गड़बड़, वो जीवित नहीं छोड़ा करता, तू बच कैसे गया। तब मेरा भी जच्ची तो सचमुच ये बात बिगड़ा हो, जब मालिक की शरण ना होती तो। तब उसने बताया हमारा कुछ ना बिगाड़ सकते ये पलूरे, हम परमात्मा की शरण में हैं। तो वो अब मेरे मुंह का नहीं देखे, सारी कथा सुनकर वो डर गए, फिर और, और गणे। तो परमात्मा कहते समर्थ का शरणा गहो रंग होरी हो, और कदे ना हो अकाज राम रंग होरी हो। कबीर साहब कहते हैं कबीर परमेश्वर के पास ये सभी देवी देवता, ये पीर पैगम पीर वगैरह जाकर ये भूत खड़े हो गए और कहने लगे भगवान जो आपको पूजते हैं वो हमारी पूजा नहीं करते, अब हमने ठोर बताओ हम कहाँ जाएं। परमात्मा कहने लगे कि जो हम मेरी पूजा नहीं करते वो तुम्हारे लिए हैं, उनको लूटो खाओ। देवी देव ठाडे भये हमको ठोर बताओ, जो हमको पूजे नहीं उनको लूटो खाओ। कबीर साहब कहते हैं जो मेरी, मेरी पूजा नहीं करते वो तुम्हारे लिए हैं, और वो क्या किसके लिए हैं, लेकिन जो मेरी शरण में आ गए हैं उनके निकट मत आ जाना। धर्म राय दरबार में देई कबीर तलाक, मेरे भूले चुके हंस को तू पकड़िए मत कजाक। ओए होए होए पुण्यात्मा, होए होए कितनी भूल लगी थी हमारे को। हम लाल को छोड़कर कौड़ियों को इकट्ठा करके धनी बनना चाहते थे।
इतने समर्थ परमात्मा कबीर साहेब, वो जुलाहा दानक जो काशी में आए थे, जिनको एक कवि कहकर हमने उनके इतिहास को बंद कर रखा था। अपनात्मा ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त नंबर 86 के मंत्र 26 और 27 में, ऋग्वेद मंडल नंबर 9 सूक्त 82 के मंत्र 1 2 3 में।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सर क्या नाम है आपका?
वीरेंद्र दास,
वीरेंद्र जी, आप कहाँ से हैं?
गांव खैरानी, जिला महेंद्रगढ़, तहसील अटेली।
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा आपने कब ली?
2014 को।
संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएं करते थे?
सर, जैसे घर में जो प्रथा थी दुर्गा की पूजा पाठ वगैरह करते थे।
तो फिर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
सर 2013 की बात है, मेरे साथ का एक लड़का मिलिट्री में था, वो अचानक ख़त्म हो गया। तब मैंने सोचा कि अपना भी समय आ गया। तब मेरा एक भगत भाई गांव में है, उस उससे पूछा, भाई वो बोला मैंने संत रामपाल जी महाराज से नामदान लिया है। तो मैं बोला यार मुझे भी ले चल। तब मैं 2014 में उसके साथ बरवाड़ा गया और वहाँ मैंने नामदान लिया।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
हाँ सर, मुझे लाभ, एक तो मेरी ज़िंदगी बची सर। मैं सुबह उठ के अटेली जा रहा था, तो मैं रास्ते में मुझे नींद आ गई। मैं फर्स्ट नाम भी ले रहा था, संत रामपाल जी महाराज ने जो नाम दिया था, तो मुझे नींद आ गई। मैं 5 किलोमीटर सोता हुआ चला गया नींद में ही, तो पेड़ से जाके गाड़ी टकरा गई और गाड़ी ख़त्म हो गई और मेरे थोड़ी सी पैरों पे खरोच आई। और पहला तो मुझे ये फ़ायदा हुआ सर संत रामपाल जी महाराज की कृपा से। दूसरा फ़ायदा ये हुआ, 2017 में मेरे पापा बीमार हो गए, तो अचानक हम भात लेके गए हुए थे, संत रामपाल जी महाराज से मैंने नाम भी ले रखा था। रास्ते में पेशाब बंद हो गया, तो वहाँ भात तो नहीं दिया गया, मैं पापा को लेके वहाँ चला गया। वहाँ उन्होंने बताया भाई पेशाब बंद है, तो वहाँ से मैं झुंझुनू गया, वहाँ से नो पेशाब तो वहाँ चीरा वगैरह लगा दिया। फिर मैं नारनौल आया, यहाँ चेकअप वगैरह बता करवाया, तब उन्होंने कहा भाई आपके पापा के कैंसर है। मैंने 2017 में 7वां महीना की 2 तारीख को पापा को यहाँ चेकअप नारनौल करवाया। फिर वहाँ से मैं जयपुर गया, जयपुर उन्होंने कैंसर बताया।
फिर पापा को यहाँ संत रामपाल जी महाराज से नाम दुआया और आज मेरे पापा संत रामपाल जी महाराज की कृपा से एकदम स्वस्थ हैं। बयासी साल की एज है। दवाई वगैरह तो थोड़ी बहुत दवाई थी, ऑपरेशन पहले करवा दिया, नामदान से पहले ऑपरेशन करवा दिया था, पर कैंसर संत रामपाल जी महाराज की कृपा से ही ठीक हुई। कैंसर की रिपोर्ट भी है, सारी चीज़ है, दो साल की सब कुछ आप भी देख सकते हैं। कैंसर की रिपोर्ट वगैरह सारी चीज़ मेरे पास है। और घर में छोटे मोटे तो लाभ होते ही रहते हैं।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए, तो जो दर्शक आज आपको देख रहे हैं, अगर उनमें से भी कोई कैंसर की बीमारी से ग्रस्त है या किसी अन्य बीमारी से ग्रस्त है, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
संत रामपाल जी महाराज आए हुए हैं, अपना नामदान लें और अपना कल्याण करवाएं।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
साधना पे सत्संग आता है परमात्मा का, उस पे पट्टी आती है, वहाँ से किताब मंगाए या उसको देखें और आप गुरु जी का नाम लें, संत रामपाल जी महाराज का।
धन्यवाद सर।
सत साहिब।
आप सुन रहे थे Jagat Guru Tatvdarshi Sant Rampal ji Maharaj के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।